अब Rakesh Tikait के पास चौबीस बीघे ज़मीन है। चौबीस बीघे ज़मीन Rakesh Tikait के पास है। आज वो करोड़ों की संपत्ति के मालिक है, कहाँ से आ रहे हैं भाई पैसे? किसानी में तो इतना पैसा नहीं है। वो पैसा Rakesh Tikait के पास आया कहाँ से? वो सारा पैसा टोल टैक्स में जो हफ्ता वसूली होती है, वो सारे का सारा पैसा Rakesh Tikait के पास जाता है। और Rakesh Tikait बुद्धिहीन आदमी है। जो बुद्धिहीन आदमी अपने धर्म के लिए, अपने मंदिरों के लिए अपशब्द कह सकता है और ये कह सकता है जी गुरुद्वारे तो यहाँ लंगर लगा रहे हैं, पुजारी तो, अरे भैया पुजारी से तुमने बोला है क्या?
जी।
पुजारी से, पुजारी आपके घर में कहने आ रहा है कि आप चढ़ावा चढ़ाओ, मत चढ़ाओ। कोई कोई कहता है कि भाई मंदिर में चढ़ावा चढ़ाओ, आप मस्जिद में चले जाओ। तो Rakesh Tikait तो बुद्धिहीन आदमी है।
जी। तो सर ये बताइए कि ये जो गतिरोध है आपकी नज़र से, आप एक किसान हैं, क्या ये जो सरकार बिल लेकर आई आपकी नज़र से क्या सही है या गलत है? आपका नज़रिया क्या है?
देखो बिल जो लेके आई है, ये बिल तो सब सरकारों ने लाने की कोशिश करी, लेकिन ये है कि भाई जो सांप की वामी होती है ना, उसमें हाथ कौन डाले। तो बीजेपी ने ये पूरे जोशो खरोश के साथ और भरोसे के साथ किसानों का उद्धार करना चाहा, लेकिन कुछ मूढ़ किसान हैं, बुद्धिहीन, जो समाजवादी पार्टी, कांग्रेस पार्टी और आपकी ये जो है अकाली दल, इन सब ने मिसकॉट करके जो है ये किसानों को बरगलाया है कि ये तो तुम्हारे खिलाफ जा रहे हैं, ये तो तुम्हारे खिलाफ जा रहे हैं। अब ये बताओ कि आप गांव के रहने वाले हो, मैं खुद किसान गांव में रहता हूँ, जो छोटे किसान हैं सरकार ने उनकी सोची है कि उनका उद्धार कैसे हो, बड़े किसान का नहीं। जो छोटा किसान है जिस पर चार बीघे ज़मीन है, दस बीघे ज़मीन है, पाँच बीघे ज़मीन है, तो वो कभी एमएसपी पे नहीं डालता, वो डालता है दलाल के पास, जो आड़तीय होते हैं, और आड़तीय से मन माफिक उसे पैसा लेते हैं।
जी जी।
तो सरकार ये चाह रही है कि अगर किसान ठेके पे खेती देने लगे तो क्या हर्ज है भाई। जो एक बीघा ज़मीन दस हज़ार रुपये दे रही है और किसान को वही ज़मीन पाँच हज़ार दे रही है, तो दस हज़ार में फ़ायदा है कि पाँच हज़ार में फ़ायदा है? ठेके पे जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है पंजाब में पहले से होती आ रही है। पंजाब के सारे जितने ये बनते हैं ना किसान है, किसान है, सारे के सारे सब कनाडा में बैठे हुए हैं, वहाँ से फंडिंग कर रहे हैं, किसान बने हुए हैं कि जी हम किसान हैं। किसान पे कभी बड़ी गाड़ी नहीं होती, वो ट्रैक्टर ले ले बहुत मुश्किल है। तो मोदी सरकार ने ये चाहा है कि किसान का भला हो, किसान का उद्धार हो, वो दो वक्त की रोटी आराम से खा सके और उसके मन में भी ये सपना आ सके कि मैं भी ऑल्टो खरीद लूं, बड़ी गाड़ी नहीं, उसकी हैसियत ऑल्टो तक ही है।
जी जी। जी जी।
तो इसमें कौन सी बुराई है?
सर ये बताइए कि, अ, कि एज ए किसान एक बात ये बताइए, जिस तरह से इस, अ, सिंघू बॉर्डर में खालिस्तानी जिंदाबाद के नारे लगाए गए, पोस्टर लगाए गए, जब उस पर मीडिया सवाल खड़ा करता है तो उन्हें ही गोदी मीडिया कहकर पुकारा जाता है, इसको आप कैसे देखते हैं? क्या खालिस्तानी जिंदाबाद के नारे लगाना भारत जैसे स्वतंत्र देश में इसकी आज़ादी दी जा सकती है?
देखिए, अगर यही चीज़ चाइना में चल रही होती तो चाइना की सरकार डंडा फेर के इन्हें ऐसी जेल में डालती कि घर वालों को पता नहीं लगता कहाँ गए।
क्योंकि अभी पीछे जो कोरोना कोविड नाइन्टीन हुआ है तो उसमें जिसने भी चाइना चाइना में जवान खोली है और बोला है चाइना सरकार के खिलाफ, उसका आज तक पता नहीं लगा है कि वो कहाँ गया। तो हिंदुस्तान में तो ये एक बड़ा गर्व महसूस करना चाहिए इन्हों को, हमें कि हर चीज़ हम बोल रहे हैं, बोलने की आज़ादी। अब बोलने की आज़ादी तो ये तो नहीं है ना कि खालिस्तान जिंदाबाद। तो ये सरकार की भलमनसाहत है, सरकार अभी गुस्से में नहीं है, और जिस दिन जिस दिन शाह ने सोच लिया उस दिन डंडा पड़ेगा सबके ऊपर। और जो गाली बकते हैं मोदी जी के लिए, मेरा कोई लेना देना नहीं है भाजपा से, मैं खाली किसान हूँ, लेकिन जो चीज़ें अच्छी हैं हमें उनका समर्थन करना चाहिए। इंदिरा जी में ये खासियत थी, इंदिरा जी ने अटल जी को बाहर भेजा था, विदेश में भेजा था। तो ये सारी चीज़ें हैं, जो अच्छी चीज़ें हैं उनका समर्थन हमें करना चाहिए।
लेकिन सर आप इंदिरा गांधी की बात कर रहे हैं तो उन्हीं की पार्टी कांग्रेस पार्टी उनके पोते कहते हैं राहुल गांधी की सरकार किसान विरोधी है, किसानों की सुन नहीं रही है।
किसान विरोधी है तो ये क्यों लेके आए थे यही बिल? भाई 2019 का जो मैनिफेस्टो है उसमें इन्होंने यही रखा है। उससे पहले जो 2014 में हुए थे उसमें भी यही था कि हम किसानों को उद्धार करेंगे, किसान बिल लेके आएंगे, महीने सालों की मांग है ये। चौधरी चरण सिंह थे, तो चौधरी चरण सिंह क्यों नहीं लेके आए भाई? वो तो सबसे बड़े किसान नेता थे, उनसे बड़ा कोई नेता था, वो क्यों नहीं लेके आए ये बताइए आप। वो कभी नहीं, उन्होंने कभी नहीं चाहा। वो चाहते थे कि अगर किसान उठ गया तो मेरी राजनीति खत्म हो जाएगी। वही ये हैं सब समाजवादी, आम और आम आदमी और ये आपकी कांग्रेस, सब यही चाह रहे हैं। ये सारे के सारे छत्ता बना लिया इन्होंने।
आज मैं आपको ऐसे ऐप के विषय में बताऊंगा जिससे आप घर बैठे लाखों रुपए कमा सकते हैं। ये है बिनोमो ऑनेस्ट ट्रेडिंग ऐप। इससे आप गूगल, अमेजोन आदि कंपनियों के शेयर भी खरीद सकते हैं। इसमें बस आपको फोरकास्ट करना होता है कि ग्राफ ऊपर जाएगा या नीचे। अगर आप नए हैं तो इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करने पर आपको पैंसठ हज़ार रुपये डेमो अकाउंट में सीखने के लिए मिलेगा। तो देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। मैंने पैंतीस रुपये से फोरकास्ट किया है कि ये ग्राफ ऊपर की ओर जाएगा। ये देखिए मेरा फोरकास्ट सही हो गया, लेकिन इसमें हमेशा फ़ायदा हो ज़रूरी नहीं, कभी-कभी नुकसान भी हो सकता है। इसमें जीते गए पैसे को जो आप जीतेंगे उनको आप अपने बैंक खाते या पेटीएम वॉलेट के ज़रिए 24 घंटे में निकाल सकते हैं। इसे आप तीन सौ पचास रुपये से खेल सकते हैं। इस promo code के यूज़ करने पर आपकी जमा राशि दोगुनी हो जाएगी, यानी चार सौ रुपये अगर आप जमा करते हैं तो आठ सौ रुपये हो जाएंगे। तो दोस्तों आप इस ऐप को एंड्रॉयड से भी यूज़ कर सकते हैं, एप्पल के आईओएस से भी यूज़ कर सकते हैं और बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। जैसे मैंने, मैं जहाँ तक मैं जानता हूँ कि 540 43 के आसपास पूरे किसानों के संगठन है, जिसमें 40 संगठन खाली विरोध कर रहे हैं, बाकी 500 किसान जो संगठन है वो क्यों नहीं बोल रहे हैं? ये
देखिए, वो सारे के सारे जो लगभग साठ करोड़ सत्तर करोड़ हमारे यहाँ किसान है।
जी जी।
भारत एक कृषि प्रधान देश है। तो इसमें अब ये यहाँ जो आतंक मचाने वाले किसान है वो कितने? मुश्किल से हज़ार, डेढ़ हज़ार, पाँच हज़ार मान के चलो आप, तो कुछ भी नहीं है, माइनस में भी नहीं है। तो इनका सिर्फ ये है कि हमें पैसा मिलता रहे। जैसे यहाँ एक साल चला था सीएए का विरोध शाहीन बाग में, वही एजेंडा इन्होंने यहाँ चला रखा है और वही सारे के सारे वहीं पे पहुंचे हुए सिंघू बॉर्डर पे। तो और इनका कोई एजेंडा नहीं है, इनका एजेंडा सिर्फ ये है। अच्छा आप देखो ना वहाँ जाके सारे के सारे सत्तर साल से ऊपर के किसान हैं, मर जाएंगे अगर ठंड से, हार्ट अटैक हो गया तो ये आएगा कि सरकार ने मार दिया किसान को।
लेकिन सर ये बताइए, जिस तरह से एनआईए है, जो एनआईए हमारी एजेंसी है, भारतीय एजेंसी, उसने किसानों के कई नेताओं पर खालिस्तान से, खालिस्तानी समर्थकों से पैसा लेने का आरोप है, कनाडा से फंडिंग का आरोप है। जब उनको एनआईए नोटिस भेजता है तो बोलते हैं कि सरकार जो है वो जानबूझकर कर रही है, इस आंदोलन को ख़त्म करने के लिए कर रही है। इसको आप कैसे देखते
देखिए एनआईए जो है वो अपना काम कर रही है, सरकार से क्या लेना देना है भाई, वो तो एक प्रशासन का अंग है, उसकी, उसका काम है जांच करना। जहां भी उसे लगेगा कि इस अकाउंट में फंडिंग आई है विदेश से, तो उसका काम है उस अकाउंट की जांच करना। और जब उस एजेंसी को ये पता लगता है कि ये जो फंडिंग आई है एक ऐसी संस्था से आई है जो देश विरोधी गति, भारत विरोधी गतिविधियों में संलिप्त है, खालिस्तान के समय से जब खालिस्तान की मांग हुई थी तो भाई ये क्यों नहीं देगी? अगर कोई चोरी करके ले जा रहा है, है तो पुलिस का, का क्या काम है पुलिस का, पकड़ेगी उसे कि नहीं पकड़ेगी? तो उसी चीज़ को ये लोग जो है कह देते हैं कि जी मॉब लिंचिंग हो रही है। पीछे एक पकड़ा गया था, तबरेज था या क्या नाम था उसका, चोरी कर रहा था वो, पब्लिक ने पकड़ के उसकी पिटाई कर दी। तो ये जो गैंग है, टुकड़े टुकड़े गैंग, ये सारा इकट्ठा हो गया एक जगह, अजी मॉब लिंचिंग हो रही है, मॉब लिंचिंग हो रही है। तो ये चीज़ें सही नहीं है।
अच्छा ये बताइए सर, आप किसान हो हैं तो एक ये चीज़ जानना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, जब परेड का आप समर्थन करते हैं जो ये रैली ट्रैक्टर हो रही है?
देखिए Tractor Rally अगर ये परेड करना चाह रहे हैं तो अगर शांतिपूर्ण ढंग से अगर ये परेड करें तो तो कोई ऐतराज़ किसी को नहीं है, सुप्रीम कोर्ट को भी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि भाई मैं दखलंदाजी नहीं कर सकता। लेकिन इसमें जितने भी होंगे ट्रैक्टर परेड में सब अराजक तत्व होंगे,
जी।
शांतिप्रिय नहीं होगा कोई भी। और उस समय अगर स्थिति बिगड़ती है तो पूरे दुनिया के सामने भारत की नाक नीची हो जाएगी, भारत की शाख को बट्टा लगेगा, क्योंकि ये गणतंत्र दिवस है, किसी के बर्थडे नहीं है टिकैत का या किसी और का कि चलो जी ट्रैक्टर मार्च करेंगे। अभी एक वीडियो देख रहा था मैं, सड़क पर कोई ट्रैक्टर घुमा रहा था और वो ट्रैक्टर पलट के गिर गया। अगर उसमें कोई मर जाता तो कहते कि मोदी सरकार ने मार दिया जी।
तो मैं तो इसका विरोध कर रहा हूँ कि ये ट्रैक्टर मार्च नहीं होना चाहिए। अगर मार्च होता है तो स्थितियाँ बिगड़ सकती हैं। एक परसेंट भी अगर आप मान लो स्थिति बिगड़ती है, काबू में नहीं आती है, तो जो आम शहरी है उसका जीवन दुश्वार दुश्वार हो जाएगा, बहुत मुश्किल होगा।
लेकिन सर कह रहे हैं कि हमारा भी दिल्ली के अंदर अधिकार है, हम भी इस देश के नागरिक हैं, तो हम भी गणतंत्र दिवस को कहीं भी घूम सकते हैं, जा सकते हैं। उनका यही सामने आ रहा बार बार कि हम भी नागरिक हैं, हमें भी आज़ादी है, हम भी कुछ भी कर सकते हैं। तो उसको आप कैसे देखते
देखिए, अगर वो कह रहे हैं कि हमें भी आज़ादी है तो आज़ादी तो सबको है। अब आज़ादी एक एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, ट्रेन है, ट्रेन किसकी है? हमारी है। सरकार किसकी है? हमारी है। तो हमारा ये तो मतलब नहीं है कि भैया हमारी ट्रेन हम बिना टिकट बैठ के जाएंगे। तो ट्रेन में बैठना है तो टिकट तो खरीदना पड़ेगा उसके मेंटेनेंस के लिए, उसमें जो कर्मचारी काम कर रहे हैं उनकी तनख्वाह देने के लिए। तो वो ये कह रहे हैं कि आज़ादी है जी, हम तो मार्च निकालेंगे। अरे आज़ादी है तो भैया अपने गाँव को सुधारो, अपने गांव की गलियों को जहाँ जहाँ लेटरिन बह रही है, गू बह रहा है, लेटरिन तमाम जो प्रधान होते हैं पैसे खा जाते हैं, खेतों में औरतें पखाना करने जाती हैं, उन्हें ठीक करो ना, अपने बच्चों को अच्छे संस्कार दो। तो आज़ादी का मतलब ये है, ये नहीं है कि दिल्ली की सड़कों पे मार्च करेंगे, अपने बड़े बुजुर्गों की सेवा करो।
लेकिन ब्रजेश जी, एक, एक बात मैं इस आंदोलन से मैं एक चीज़ ये समझ में निकल के आ रही है कि जिस तरह सिखों और हिंदुओं के बीच पर दरार पड़ गई है इस आंदोलन को लेकर, इसका जिम्मेदार आप किसको समझते हैं?
देखिए, सिखों और हिंदुओं के बीच में दरार तो ना कभी पड़ी है और ना पड़ेगी। क्यों? क्योंकि जो सरकार जो कांग्रेस की रही है पीछे, उसने सिखों को हिंदुओं से काट दिया। उन्होंने एक नारा दे दिया, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई। सिख हिंदू मुस्लिम, मुस्लिम बीच में डाल दिया, बाद में सिख कर दिया, जबकि सिख और हिंदू तो एक ही हैं, अलग कहाँ हैं? गुरु ग्रंथ साहब में अनेकों बार, कम से कम 1800 बार भगवान राम का नाम आया है, भगवान कृष्ण की वंदना की हुई है, तो अलग कहाँ से आया? तो इन लोगों ने, अच्छा दूसरा, जब पहले कभी संकट आया था तो गुरु गोविंद सिंह उन्हें मुगलों को मार के भगाया था, मलेच्छों को, गुरु तेग बहादुर सिंह, और उनको जो उनके जो पांच प्यारे थे वो पांचों के पांचों हिंदू थे सबसे पहले। भाई गुरु नानक देव सबसे पहले कौन थे? हिंदू थे। तो ये तो ये सरकार की चाल थी। हमारा इतिहास हमें नहीं पढ़ाया गया, हमारा इतिहास वो पढ़ाया गया जो हिंदी नहीं जानते, वो संस्कृत लिख रहे हैं। रोमिला थापर है, कौन है भाई? हैं? जावेद हबीब है, इतिहासकार बने फिरते हैं, वो कौन है? क्या ज्ञान है उन्हें? उन्हें ये पता ना कि नालंदा यूनिवर्सिटी की कितनी किताबें थी जिनमें कम से कम चार साल तक आग जलती रही थी, अंग्रेजों ने जो जलाई थी, मुगलों ने जलाई थी, चार साल आग जली थी उनमें।
बुझी नहीं थी, इतनी बड़ी लाइब्रेरी थी, सारा ज्ञान मिटा दिया हमारा। और हमें जो पढ़ाया गया वामपंथियों ने, सेकुलर जो है ना, धर्मनिरपेक्षता, धर्मनिरपेक्षता का मतलब ये नहीं है कि कोई भी धर्म नहीं है। धर्मनिरपेक्षता वहाँ होती है जहाँ आरक्षण नहीं होता, जहाँ धर्म नहीं होते, वहाँ धर्मनिरपेक्षता होती है। यहाँ आरक्षण भी है और धर्म भी है।